कैसे हो भाई लोग I hope आप सब मज़े में होंगे और sorry यार एक दो दिन से गायब हो गया था लेकिन कुछ सर्च कर रहा था आपको भी पता है तो आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही मज़ेदार चीज के बारे में हमारे फेवरेट AMD Ryzen CPU APU Chipset सब कुछ मैं आपको समझाना चाहता हूँ पहली और दूसरी जनरेशन आज आपको समझाओंगा ठीक है तीसरी अभी बाद में आने वाली है मैं already वीडियो बना चुगा हूँ तो आज के इस वीडियो में Ryzen की first और second generation उसके CPU, chipset, APUs, जो भी है छोटे CPU, बड़े CPU सब कुछ हम बात करेंगे ठीक है डीटेल में और मैं मतब यह जो दोनों वीडियो से न उसको separate रखना चाहता हूँ अगले वीडियो में हम price to performance की बात करेंगे अलग-अलग CPU कंपेर करेंगे राइजन के ही ठीक है जैसे हमने इंटल में किया था लेकिन आज यहाँ पर फंडामेंटल लेवल पर बेसिक वे में सारे के सारे CPU आपको समझाना चाहता हूँ जितने chipset हैं और जो भी हुआ है ना राइजन की first और second generation में बहुत important यह वीडियो ठीक है तो अगर आपको याद हो तो ऐसा ही मैंने इंटल पर वीडियो बनाया था उसमें मैंने 8th और 9th generation आपको समझाई थी जो अभी currently running है और AMD में अभी first और second generation running है ठीक है तो जैसे उसमें मैंने बोला था ने इंटल की जो 8th और 9th थी वो completely separate generation नहीं थी ठीक है तो ऐसे ही Ryzen की पहली और दूसरी generation नहीं है पहली generation आई और उसके बाद दूसरी generation 12 nanometer पे उन लोगों ने launch की पहली की थी 14 nanometer ठीक है राइजन और राइजन याद आया कुछ यह नाम थोड़े से जैन आर्किटेक्चर यह सब कुछ ना एक जैसा है और अगर आपको यह चीज बहुत सारे लोगों को पहले वैसे नहीं पता होगी लेकिन यह लोग राइजन का नाम पहले horizon ही रखने वाले थी ठीक है अब उस नाम originally horizon रखने वाले थे और ऐसे न्यूज आये थे ठीक है तो यह मैंने कुछ बनाया है आपको समझाने के लिए ध्यान से समझने के कोशिश करना AMD ryzen first generation zen architecture ठीक आर्किटेक्चर का नाम है zen और 14 nanometer का पूरा process उसमें यूज किया गया है ठीक है और यह उसके chipset हैं अब दूस दूसरी जो generation आई ना उसको zen plus कहा है उन लोगों ने zen 2 ने zen 2 है वो तीसरी ठीक है तो confused मत हो ना तीसरी जब आएगे न तो उसको zen 2 बोला यह zen plus है मतला पहली पे ही बेश्ट है अगर आप ध्यान दो तो 14 से 12 nanometer पे आ गए तो दूसरी generation को zen plus बोला और उसके जो पहली generation के जो चिपसेट है ना याने की X370 main chipset उसके बाद यह चोटा chipset budget chipset B350 ठीक है तो मतलब तीन से जिसका आकड़ा शुरू होता है वो Ryzen की first generation का chipset है अब इसको यह जो 370 है उसको आप coffee लेक का जो Z370 main chipset उसके साथ confuse मत करना ठीक है दोनों के दोनों अलग-अलग है यह X370 है वो Z3 378 ठीक है उसके बाद दूसरी generation में उन लोगों ने जो chipset के नाम है 4 से रखे है अब यह लोग ना मतलब AMD ने एक बहुत अच्छी चीज़ की है chipset के मामले में जो processor की category है वो CPU का जो naming model number है उसमें डिट्टो डिट्टो उन लोगों ने किया कि राइजन को और Intel copy किया है तो य वीडियो अगर नहीं देखा है ना 300 series का मतलब 3000 series के chipset का मैंने announcement किया था CPU Ryzen की 3rd generation देख ले ना ठीक है बहुत सारी चीज़ समझ माएगी तो यह पहली generation दूसरी generation और तीसरी generation जो की अभी आने वाली है तो आज की इस वीडियो में हम ने इन दूनों के बारे में बात करेंग तो यह देख लो Ryzen उन्होंने फरवरी 2017 में अनूंस किया था अब यह Wikipedia का page अगर आप study करोगे ना तो यहां पर थोड़ा सा confusion हो सकता है तो उन लोगों ने क्या किया था मतलब Ryzen की पहली generation अनूंस होई ना उसके एक महीने बाद इस page को अपडेट किया था और एसा announcement किया था कि दूसरी generation आएंगी ना तो यह सारे CPU आएंगे लेकिन अगर आप ध्यान दो तो Ryzen के जो दूसरी generation के CPU है ना यहां पर तो यह बहुत कुछ दिखा रहे है जैसे देख सकते आप Ryzen 3 2300X या 2500X ठीक है तो यह सारे CPU ना आए नहीं है जिन CPU के सामने release date और प्राइज लिकिया ना वही CPUs launch हुए है यह सारे नहीं हुए है ठीक है दूसरी generation में और इसलिए मैंने सोचा कि इस पर वीडियो बना कि इस सारी चीज़ आपको समझाने पड़ेगी बहुत सारे लोगों को नहीं पता है दूसरी generation में सिर्फ और सिर्फ चार ही CPUs आउट हुए है यह 2600, 2600X और और Threadripper, Threadripper को हम अगले वीडियो में डिसकस करेंगे यहां पर सिर्फ जो consumer level CPUs है ना mainstream category CPUs उसके बात कर रहा हूँ और उसके chipset की बात कर रहा हूँ ठीक है तो पहली generation की यह सारे के सारे 100 series की मतलब 1000 series की यह सारे के सारे launch हुए थे उसके बाद 2000 series की यह वाले launch हुए थे उ अगर आप Intel की naming scheme देखो तो उसका पहला आकड़ा जो है ना इवन इसमें भी जो consumer level CPUs है सिर्फ APU की बात नहीं कर रहा है CPU की उसमें पहले आकड़े से आप बोल सकते हो कि Ryzen की first generation का CPU है और उसके बाद जो बागी के 3 है वो model number ठीक है और उसके बाद X और K और यह बहुत कु कोशिश करना प्लास यहां पर पहली generation के जो उन्होंने APU launch किये थे ना उसका जो आकड़ा है वो दूसरी दो से शुरू होता है लेकिन वो पहली generation के APU है समझने के कोशिश करना दूसरी के नहीं ठीक है तो यह जो चीज़े है ना यह बिल्कुल डीप में मैंने study किया है इस आसा नहीं है ठीक है तो यह आप देख सकते हो चिपसेट पहले चिपसेट की बात कर लेते हैं तो AMD के अभी AM4 platform पे इतनी चिपसेट है ठीक है एक्स 470, X370 फिर यह budget वाले 450 फिर बजेट वाले 350 पहली generation के यह दो है ठीक है यह वाले 370, 350 अभी मैं बोल चुका हूँ और यह 470 और 450 दूसरी generation के फिर उसके बाद और बजेट चिपसेट भी उन्होंने लांच किये थे A320 बिल्कुल जो चोटे से एथलॉन होते है उसके लिए या APU भी किसी को लगाना है तो उसके लिए और यह जो दोनों चिपसेट है वो बिल्कुल small form factor जो pieces होते है उसके लिए है यह शायद laptop के लिए है ठीक है I'm not sure आप पता कर लेना लेकिन आप भी हम system build करने की बात करें तो इन पांचों में से किसी भी chipset को हम choose कर सकते है और Ryzen के जितने भी CPUs APUs है ना उन में से किसी को भी choose करके हम system build कर सकते है एक और बहुत important जो AMD की खास बात वो यह है कि जैसे पहल प्रचेस करने की जरूरत नहीं है ठीक है यह बहुत अची चीज है AMD की और इसी को देखते हुए Intel ने भी यह same scheme apply की है जब उन्होंने 9th generation launch की तो 9th generation के CPUs को अगर आपको Z370 पर चलाना है तो BIOS update के साथ चला सकते हो ठीक वैसे ही पहली generation का जो motherboard है आपके पास याने की 370 वा प्रच नहीं किया सिर्फ X399 जोंकी पहली generation का चिपसेट है उसी पे ही वो लोग चला रहे है ठीक है तो यह बहुत अची चीज है मतब कंजूमर के लिए बहुत फाइदे वाली चीज है अब बात कर देंके CPUs की तो जैसे मैं आल्रेडी वीडियो बना के आपको बता चुका कि लोगों को CPU के बारे में सब कुछ बता होता है लेकिन सब्सक्राइब को पूरे computer को सही से नहीं समझ बाहोगे आपको कितना support मिल रहा है क्या लेन मिल रही यह जैसे यहां पे दिखाए गया है कि कितनी PC एक्सेट लेन है क्या है NVMe का support सब कुछ यहां पर जानना जरूरी ह सब्सक्राइब नहीं हो सकता हो सकता है रेड सब कुछ बिल्कुल डीटेल में लिखा हुआ होता है ठीक यह समझना बहुत जरूरी है कि कौन सा मदब चिपसेट भी कौन सा प्रॉपर सिलेक करें परना कई बार क्या होगा आपने सीप्यू तो बहुत अच्छा ले लिया लेकि जैसे वह इंटेल में पेंटियूम था ना ऐसे यहां पर यह लोग एथ लोन दे रहे हैं अब यहाँ पर दो कूर वाले और चार कूर वाले भी है थोड़ा साथ आपको समझाना जाता हूँ यह जो एथलों है यह वाली यह तीन टीन मोडल यह बहुत अच्छे है ठीक है मतल जन्टरेशन है वो भी उन्होंने एम-4 प्लैटफोर्म पे ही लांच किये लेकिन इसको आपको नहीं लेना ठीक इसका पर्फॉमंस भी अच्छा नहीं है और प्राइस भी कुछ जाधा है तो उसके प्राइस में तो बारा सो और जो तेरा सो है न वो भी मिल जाते हैं और एप है और यह भी एप्यों है जो कि ए सीरीज के जो पहले के एप्यों मिल देते हैं उसका ही उन लोगों ने रिफ्रेश वर्दन लॉंच किया एम-4 प्लैटफॉर्म पे और उसके बाद यह चार कोर वाले एथलोन है तो यह चीज आपको खास देन रखनी इसको भी नहीं लेना है यह जो है न यह चेकेश है इसको भी नहीं लेना है सिर्फ इन तीनों में से अगर आप लेना चाहो ना मतलब जैसे हम पैंटियों में से लेक कर दें बिल्कुल चोटे स्मॉल बजेट जिसका बज़ेट बिल्कुल टाइट है पचास साथ डॉलर मतलब इसकी प्राइज मन मैं अभी आगे दिखा दा हूँ ठीक है लेकिन इसको मतले ना गलती से भी इसमें से किसी एक को ले लिया आपने देखे कि एम 4 पे चलता है ठीक है तो यह बहुत ही बूरी डील होगी और इसमें रेडियों ग्राफिक्स मिलता है वो जो दूसरे एप्यूज है उसमें वेग अगले वीडियो में समझाऊंगा ठीक है तो टोटल ना इतने सीप्यूज है मैं पहले आपको बता देता हूं यह सॉकेट एक मिनट रुख जाओ सबसे चोटे से लेके बारा सो फिर बाइस सो जी से लेके चौदा सो फंदरा सो शोला सो सतरा सो अटरा सो सताइस सो चबीस सो सब कुछ आगया ठीक इसमें टोटल सीप्यूज अभी दिखा रहा है जितने एम फूर प्लैट्फोर में अवेलेबल है अब यह प्रो वाले और समत देखना क्योंकि यह हमारे पास अवेलेबल नहीं है ठीक है यह देख लो राइजन थे टोटल अभी हमारे पास वारा सो अथे रह थे रहा सो एकश और वाईससो जी ऑर चोबीस सोजी यह शायद उस पर है मोबाईल पर शायद यह रिलीज ही नहीं हुआ है मुझा नहीं पता देख लेना आप अपनी तरफ से यह मूबाइल वाले हाँ यह रिलीज नहीं हुआ है यह मूबाइल वाले हैं यह वाले ठीक है तो मूबाइल अगर लैपटोप पर्चेस करोगे तो शायद उसमें यह मिलेगा और उसके बाद राइजन 7 की बात करते हैं तो इतने CPUs हैं मैं आपको बता देना चाहता हूँ ठीक है एथलोन दो कोर वाले जैसे पैंडियम थे उसके बाद राइजन 3 जैसे आई 3 था उसके बाद राइजन 5 जैसे आई 5 था उसके बाद राइजन 7 जैसे की आई 7 था ठीक है और उसके बाद थ्रेड रिपर लेकिन उसकी कहानी मतब आई 9 और अभी मैंने कवर नहीं किया हैं इंटल साइड भी तो वो किसी और वीडियो में कवर करेंगे क्योंकि वो वर्क्षेशन लेवल के कैटेगरी की CPUs हैं यहाँ पे हम कंजूमर लेवल के CPUs की बात कर रहे हैं ठीक है समझ में आ गया होगा I hope आपको कि कितन अने ही वाली है और वो आ जाएगी न तो भी मतब उसके आने के साथ इसके प्राइस भी डाउन हो जाएंगे अगर इस पे भी करना है न तो भी थोड़ा सा वेट करो ठीक है तो वैसे तो उसके साथ ही जाना चाहिए थार्ड जेनरेशन के साथ ही लेकिन फिर भी अगर आप आप राइसन बे पूरा सिस्टम बेंड कर सकते हो एक प्रॉपर चिपशेट से लेक्ट करके प्रॉपर सीप्यू से लेक्ट करके ठीक है मधर बॉट परचेस करो आगे की कहानी तो आपको पता ही है तो आई होप इसमें में इसको इतना ही समझाना था ये वीडियो में जो कुछ क्लियर हो गया होगा और कौन से से शिप्यू परचेस करने है और कौन से नहीं करने अब ही खास ध्यान रखना यह जो मैंने कहा था ना कि यह वाले कहां कि यह वाले गल्थी से को परिजेस मत कर ले ना कि